कश्मीरी हिंदुओं का पुनर्वास कैसे हो, इस विषय पर Shri Vithhal Chaudhary जी हमारा मार्गदर्शन करेंगे। तत्पूर्व हम उनका परिचय समझ कर लेते हैं। Delhi के Shri Vithhal Chaudhary ji Youth For Panun Kashmir के अध्यक्ष हैं। व्यवसाय से आप एक एंटरप्रेन्योर हैं और एक आईटी कंपनी के एमडी हैं। आप स्वयं एक कश्मीरी Hindu हैं और भारत में ही अपनी जन्मभूमि से दूर विस्थापित होकर जीवन जीने का अनुभव करने वाले भारतीय हैं। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि इस गंभीर विषय पर हम सभी का मार्गदर्शन करें।
आर्य सनातन वैदिक Hindu धर्म की, आर्य सनातन वैदिक Hindu धर्म की, हर हर।
नमस्कार। सभागार में उपस्थित सभी संतों को मेरा चरण वंदन और सभागार में उपस्थित सभी सनातनी सेनानियों को जय श्री राम, हर हर महादेव। मेरा विषय रखा गया है कि कश्मीरी हिंदुओं की Kashmir में वापसी कैसे हो। पिछले चौंतीस साल से विस्थापन और निष्कासन का जीवन जीते हम कश्मीरी पंडितों की वापसी कैसे हो, ये हमने उन्नीस सौ इक्यानवे में ही तय कर लिया था। लेकिन वापसी कैसे हो इस पे बात करने से पहले मैं आपको थोड़ा Kashmir का इतिहास बताना चाहता हूँ, क्योंकि हम जहाँ हैं वो गोमांतक है। भगवान परशुराम द्वारा बनाया गया गोमांतक। Kashmir में एक जगह है जिसका नाम है राम राधन, जहाँ भगवान परशुराम ने आराधना की थी और वहाँ से कश्मीरी हिंदुओं को यहाँ गोमांतक में उन्होंने बसाया। तो मुझे लगता है कि दस हज़ार साल से भी ज़्यादा पुरानी हमारी सभ्यता है, इतिहास है, जिस इतिहास को पहली बार महर्षि वेदव्यास ने लिखा। ऋग्वेद में भी इसका वर्णन है। ऋग्वेद में Kashmir की नदी वितस्ता के बारे में वर्णन है। यानी तीर्थानि भारतवर्षे तानी तीर्थानि Kashmir मंडले, यानी तीर्थानि Kashmir मंडले तानी तीर्थानि वितस्तयाम। मतलब कि जितने भी तीर्थ भारत मंडल में हैं वो सारे तीर्थ मिलाकर Kashmir मंडल में हैं, और जितने भी तीर्थ Kashmir मंडल में हैं वो वितस्ता के अंदर समूहित हैं, सम्मिलित हैं। Kashmir में बहुत सारे महान महर्षि दिए, महामेश्वाचार्य, आज अभिनव गुप्त, भरत मुनि जिन्होंने नाट्यशास्त्र को रचा, शिवयोगिनी ललेश्वरी, कलहन और जौनराज को भी। न केवल महर्षि दिए, Kashmir ने योद्धाओं से भी भरी हुई हमारी भूमि रही है। सबसे पहले इस्लामिक आक्रांताओं का जो भारत की संस्कृति पे जो आक्रमण हुआ था वो Kashmir पे हुआ था 712 में, जहाँ महाराजा ललितादित्य मुक्तपीठ ने उनको पहली बार हराया। उसके बाद मोहम्मद अब मोहम्मद गजनवी जब पूरे भारत में पहली बार हमला करने के लिए आया तो पहली बार हराया Kashmir के राजा महाराजा संग्राम राज्य ने। इतिहास नहीं पता Kashmir का। हम मोहम्मद गजनवी को याद रखते हैं कि वो सत्रह सत्रह बार भारत में उन्होंने अटैक हमला किया और हर बार उनको उन सत्रह की सत्रह बार वो हारे भी और पहली बार वो Kashmir से हारे। लेकिन ऐसा क्या हुआ Kashmir में कि जो इतनी ओजस्वी, इतनी संतों से भरी हुई ऐसी ऐसी जगह थी, वहाँ पे आज कोई कश्मीरी Hindu नहीं है। अभी बंगाल की बात हो रही थी, जब वो बंगाल की बात कर रहे थे तो मैं ये सोच रहा था कि हम Kashmir के बारे में पिछले चौंतीस साल से यही बातें करते आ रहे हैं। मूल कारण क्या रहता है किसी भी जगह का जहाँ पे इस्लाम आपके ऊपर हावी हो जाता है। इस्लाम ने जब भी भारत पे हमला किया है, जब भी भारत की संस्कृति पे हमला किया है, हमने उनको हराया है प्रत्यक्ष रूप में जब हमारे साथ वो सामने आया। अप्रत्यक्ष रूप में वो सूफियों और दरवेशों के नाम पे आया और ऐसे उन्होंने हमारे हमारे महाराजा ने उनको जगह दी और उसके बाद उन्होंने अपना इस्लाम फैलाया। हमदनी हुए हुए तो नहीं, मतलब कहा यह जाता है, पंडित जौनराज ने अपनी राजतरंगिणी दो में लिखा कि जब यवनों ने Kashmir पे हमला किया तो उन्होंने ऐसे हमला किया कि जैसे जैसे खेत के ऊपर लोकस्ट आ जाता है और उसको विध्वंस कर देता है, तो जातीय विध्वंस को पहली बार पंडित जौनराज ने पंद्रहवीं शताब्दी में दिया। जातीय विध्वंस जिसे आप जेनोसाइड भी आज जानते हैं, ये पहली बार पंडित जौनराज ने चौदह पंद्रहवीं शताब्दी में पहली बार इसका वर्णन किया है राजतरंगिणी द्वितीय में। मंदिरों का विनाश हुआ। डल लेक जिसे आप पर्यटन का आज सब, सबसे बड़ा स्थल माना जाता है, डल लेक में एक दिन में दस हज़ार से भी ज़्यादा कश्मीरी पंडितों को मारा जाता था। दस हज़ार।
सुरेश्वरी डल के नाम से उस जगह का नाम था, उसका नाम बदल के वहाँ पे डल लेक हुआ। डल लेक में ही एक जगह का नाम है बट मज़ार। बट मज़ार का मतलब होता है, बट मतलब कश्मीरी Hindu, मज़ार जहाँ पे उनको मारा जाता था। दिन के दस हज़ार लोग डल लेक में मार, जहाँ आज हम पर्यटन करने जाते हैं। इन सब कारणों से हमारे लगातार सात निष्कासन Kashmir से हुए हैं। तेरह सौ उनासी में, पंद्रह सौ छः में, पंद्रह सौ पचासी में, उसके बाद पिछले सौ साल में हमारे तीन निष्कासन हुए हैं, तीन बड़े निष्कासन। उन्नीस सौ इकतीस में, उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ छियासी में, और जिस निष्कासन का मैं पीड़ित हूँ उन्नीस सौ नब्बे में। उन्नीस सौ नब्बे में भारत, जो कि अपने आप को सेक्युलर रिपब्लिक कहता है, उस सेक्युलर रिपब्लिक में पहली बार एक पूरी की पूरी संस्कृति को Kashmir से विस्थापित किया गया, निष्कासित किया गया और ये देश मौन रहा। आपको ये जान के हैरानी होगी कि Kashmir की जो पॉपुलेशन थी, इतने सारे सात सौ साल के लगातार जेनोसाइड के बाद भी चौदह पॉइंट वन परसेंट थी उन्नीस सौ इकतालीस का जो सेंसस हुआ था, नाइनटीन फोर्टी वन का। आज Kashmir में जो हिंदुओं की पॉपुलेशन है, हिंदुओं की जो पॉपुलेशन है वो zero point zero zero one percent रह गई है। तो प्रश्न ये होता है कि ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन जो बीच के चौदह परसेंट Kashmir में जो kashmiri pandit थे, उन, उनको क्या हो गया, उनको कौन सी ज़मीन खा गई, आसमान निकल गया, उनके साथ हुआ क्या? और यही प्रश्न हमें पूरे भारतवर्ष में भी करना चाहिए कि हिंदुओं की पॉपुल हिंदुओं की जो जनसंख्या है जो कम हो रही है, उनके साथ हो क्या रहा है। देखिए, Kashmir जो है, जहाँ से मैं आता हूँ, वो एक एक्सपेरिमेंट था स्वतंत्र भारत में कैसे इस्लाम को स्थापित करना है, और वो एक्सपेरिमेंट उनका सक्सेसफुल हुआ है। उसका मूल कारण और मुख्य कारण ये है कि हमारा जो राजतंत्र है, हमारा जो स्टेट है, उसने एम्बोल्डन किया है अपीजमेंट को, उसने उसने एम्बोल्डन किया है अलगाववाद को, लगातार करता है। उन्नीस सौ सैंतालीस से आज तक सिर्फ उन्होंने अपीजमेंट किया है Kashmir में, एम्बोल्डन किया है और डिनाई किया है हमारे जेनोसाइड को। इन सब मूल कारणों को देखते हुए हमारा सातवां पलायन, सातवां निष्कासन होने के बाद हमने बोला कि ये हमारा सातवां और आखिरी निष्कासन है Kashmir से। अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे जम्मू में ऐसी ही एक सभा में समस्त kashmiri pandit समाज एक जगह इकट्ठा हुआ। उन्होंने बोला कि अब अगर Kashmir में आपको कश्मीरी हिंदुओं को वापस जाना है तो वो अपनी जगह, अपने Kashmir में, अपने सनातन Kashmir की पुनर्स्थापना के लिए पनुन Kashmir का गठन करेंगे। पनुन का मतलब होता है हमारा, आपका, हमारा, हम सबका Kashmir.
उसके मुख्य बिंदु ये थे कि आप धारा 370 को Kashmir से निरस्त कर दीजिए। कश्मीरी पंडितों को अगर आपको Kashmir में वापस बसाना है तो आपको एक अलग यूनियन टेरिटरी जिस पे वहाँ के लोगों का कंट्रोल नहीं, हमारे सेंटर का कंट्रोल है, जिसकी आ, सरकार सेंटर में रहे, यूनियन टेरिटरी पे जैसे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेट हो, जहाँ भारत का संविधान पूर्ण रूप में लागू हो। देखिए, अभी धारा 370 निरस्त हुई, उससे पहले Kashmir में दो संविधान चलते थे। और आपको ये जान के भी हैरानी होगी, जो ये सेकुलरवादी लोग जो 24 घंटे Secularism का ही गाना गाते हैं, Kashmir के संविधान में Secularism नाम का कोई शब्द नहीं था। और जब 2008 या 2009 में पहली बार ये कहा गया कि इस Kashmir के संविधान में आप सेकुलर वर्ड जोड़िए, तो ये जितने लोग आज Secularism का रोना रोते हैं उन्होंने उसका विरोध किया Kashmir में कि हम Secularism का शब्द भी इसमें नहीं जोड़ेंगे। ये Kashmir का संविधान था जिसको निरस्त किया गया 5 अगस्त 2019 को, उसको उखाड़ के बाहर कर दिया गया। Kashmir जो आज मुस्लिम बहुल राज्य है, Panun Kashmir में हम ये, हमारा ये मानना है और हमारी ये मांग है कि भारत का कोई भी Hindu, भारत का कोई भी जो भारत के राजतंत्र, भारत के संविधान को मानता है, आप उनको हमारे साथ बसाइए। तो अभी आप बोलेंगे कि धारा 370 निरस्त हो गई है, अब तो आप जा सकते हैं, अभी यूनियन टेरिटरी है, आप जाते क्यों नहीं हैं? धारा 370 निरस्त हुई, उसके बाद ही डोमिसाइल एक्ट लाया गया। आज भी कोई भी Hindu Kashmir में जाके ज़मीन नहीं ले सकता। आपको 15 साल वहाँ पे नौकरी करनी है, उसके बाद आप एलिजिबल होते हैं वहाँ पे ज़मीन लेने के लिए। धारा 370 निरस्त हुई, हमने सबने इसका स्वागत किया। हमारा अपना रेजोल्यूशन पास था, हमारा अपना लक्ष्य था। उन्नीस सौ बावन में प्रजा परिषद जब श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने मनाई, उनसे उनके साथ कंधे से कंधा मिला के kashmiri pandit भी रहे। तो धारा 370 जब निरस्त हुई, पूरे देश ने उसका स्वागत किया और मना। लेकिन धारा 370 निरस्त करने के बाद ऐसा क्या हुआ कि kashmiri pandit आज भी विस्थापित है, आज भी निष्कासन का जीवन जी रहे हैं, वो Kashmir क्यों नहीं जा पा रहे हैं? क्योंकि धारा 370 निरस्त करने में आपने जो डी फैक्टो इस्लामिक स्टेट था, आपने थ्योरी में उसको ख़त्म किया, प्रैक्टिकलिटी में आज उसको अपीज करते हैं। प्रधानमंत्री कोई भी भारत का रहा हो, भारत माता की जय नहीं बोल पाया है आज तक। वंदे मातरम जो प्रधानमंत्री हमारे हर जगह कहते हैं वो Kashmir में नहीं बोल पाए। ये बात समझने की आवश्यकता है कि वहाँ पे क्यों नहीं बोल पाते। 2019 5 अगस्त के बाद जब धारा 370 Kashmir में नहीं है, उसके बाद भी लगातार वहाँ पे कश्मीरी हिंदुओं का और हिंदुओं का टारगेटेड किलिंग हो रहा है, नाम पूछ के, आई कार्ड देख के, स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर, दफ्तर के अंदर, सरकारी डीसी ऑफिस के अंदर भी नाम पूछ के उनको गोली गोली मार देते हैं। सड़क पे चलते हुए गोली मार दी गई, मिठाई की दुकान पे उनको गोली मार दी गई। ये धारा 370 के बाद Kashmir की एक सच्चाई है। तो अभी मैंने आपको बताया कि Kashmir में जो हुआ और उसके कारण क्या है और आज का राजतंत्र ने कैसे उसको एम्बोल्डन करता है इस्लामिक जिहाद को। एम्बोल्डन इसलिए भी करता है कि वो डिनाई करता है कि Kashmir में जो हो रहा है वो जिहाद नहीं है। आप कोई भी स्टेटमेंट उठा के देख लीजिए, आज भी वहाँ पे जो बोला जाता है, बोला जाता है कि पाकिस्तान से आए हुए कुछ आतंकवादी ने ये गतिविधि की। अभी रियासी में भी पाकिस्तान का ही नाम लिया गया। जी ज़रूर, पाकिस्तान तो करता ही है। पाकिस्तान पहला ऐसा इस्लामिक राष्ट्र है जो किसी को, किसी देश को तोड़ के बनाया गया हो, और Kashmir ऐसा पहला राज्य है जिसको 100% इस्लामाइज कर दिया गया है Kashmir वैली को। लेकिन क्या पाकिस्तानी खाली वो Kashmir में जो करता है वो है? क्या वहाँ के लोकल लोग जो उनको ओवरग्राउंड सपोर्ट देते हैं उनके बारे में कौन बात करेगा? लेकिन आप करते क्या हैं? देश में बाढ़ आती है, हर जगह आती है, बिहार में आती है, अभी बरसात का मौसम है, हर जगह आएगी। आपने कभी सुना है कि बिहार को अस्सी हज़ार करोड़ का पैकेज दे दिया गया हो बाढ़ पीड़ित में, बाढ़ आई हो तो अस्सी हज़ार करोड़। Kashmir में एक बार बाढ़ आई और अस्सी हज़ार करोड़ का पैकेज दिया गया, और वो पैकेज किन के लिए दिया गया, किन को अपीज करने के लिए दिया गया? 2014 14 सितंबर को वो पैकेज अनाउंस हुआ था। तभी मैंने बोला कि स्टेट, हमारा जो राजतंत्र है वो बढ़ावा देता है जिहाद को, चाहे सरकार किसी की भी हो। थोड़ी देर पहले मैंने पंडित जॉन राज का उल्लेख किया। पंडित जॉन राज ने जातीय विध्वंस पहली बार जो टर्म कॉइन की जेनोसाइड के बारे में। राफेल लेमकिन ने ज़रूर 1945-1935 में दोबारा ये जेनोसाइड की डेफिनेशन दी, पंडित जॉन राज ने उन्नीस पंद्रहवीं शताब्दी में दी। तो जब जेनोसाइड होता है तो वहाँ ना केवल शारीरिक क्षति पहुँचती है, वहाँ मानसिक कल्चरल जेनोसाइड भी होता है, जो Kashmir में पूरी तरह से हो चुका है। आज जो Kashmir में चल रहा है वो कंसोलिडेशन ऑफ जेनोसाइड चल रहा है। जेनोसाइड को कंसोलिडेट किया गया है Kashmir में और और डिनाई करता है इंडियन हमारा राजतंत्र की Kashmir में ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था। देखिए, अफ्रीकन एक प्रोवर्ब है, क्षमा चाहूँगा अंग्रेजी बोलनी पड़ रही है, कि some truths are so true that it they appear to be lie. कुछ कुछ सच ऐसे सच होते हैं कि आपको झूठ लगने लग जाते हैं, आप झुठला देते हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? कैसे 80 परसेंट पचासी परसेंट Hindu राष्ट्र हिंदुओं का भारत में आप हिंदुओं को उखाड़ के फेंक देते हैं एक जगह से और कोई किसी को पता नहीं लगता। कितनी विडंबना है कि ये kashmir फाइल 2020 में आती है और उस kashmir फाइल के चलते हमको पता लगता है कि Kashmir में क्या हुआ।
उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ nineteen eighty nine, nineteen eighty six, nineteen sixty seven, ये कुछ साल हैं जो मैं आपको, कुछ ऐसी जगह, कुछ ऐसे साल हैं जहाँ में जो Kashmir में जहाँ हिंदुओं के साथ मंदिर तोड़े गए। उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ छियासी में अनंतनाग में खाली इसलिए कि इंडिया पाकिस्तान का मैच था, वहाँ मंदिर तोड़ दिए गए। मंदिर किसने तोड़े? मुफ्ती मोहम्मद सैयद। अब मुफ्ती मोहम्मद सैयद कौन थे? मुफ्ती मोहम्मद सैयद थे कांग्रेस के उस टाइम के Kashmir के अध्यक्ष। उन्होंने कांग्रेस छोड़ी और हमारे राजतंत्र ने मंदिर तोड़ने के उनको क्या अवार्ड दिया? उनको भारत का होम मिनिस्टर बनाया गया उन्नीस सौ नब्बे में। उन्नीस सौ नब्बे में वो मुफ्ती मोहम्मद सैयद जिन्होंने तीन सौ से ज़्यादा Kashmir अनंतनाग में मंदिर तोड़ दिए, जला दिए, वो भारत के होम मिनिस्टर बनते हैं। और होम मिनिस्टर बनने के बाद पहला कार्य क्या करते हैं? पहला कार्य ये करते हैं कि वो रूबिया सैयद की किडनैपिंग एनैक्ट करवाते हैं और उस किडनैपिंग के बाद वहाँ पे जो टेररिस्ट छोड़ दिए वहाँ से Kashmir में अलगाववाद चरम सीमा पे पहुँच गया। उसके बाद एनैक्ट करवाते हैं, उस किडनैपिंग का ढकोसला ड्रामा किया गया। Kashmir की किसी भी, चाहे वो मुसलमान से ही आप पूछ लीजिए, वो बोलेगा कि रूबिया सैयद की किडनैपिंग नहीं हुई थी। भारत में हम सब ये मानते हैं कि कश्मीरी पंडितों का नरसंहार, जातीय विध्वंस हुआ। हमारा राजतंत्र भी बोल चुका है। राजीव गाबा जब कैबिनेट सेक्रेटरी थे और जब उनको यासीन मलिक के खिलाफ कुछ बोलना था तो वो बोलते हैं कि यस, कश्मीरी पंडितों का यासीन मलिक ने जेनोसाइड किया। बिट्टा कराटे को जब उन्होंने इकोनॉमिक ऑफेंसेस के लिए पकड़ना पकड़ा, कश्मीरी पंडित की हत्या के लिए किसी को नहीं है आज तक। इकोनॉमिक ऑफिस हवाला के लिए पकड़ा गया, इकोनॉमिक ऑफेंसेस के लिए पकड़ा गया। जब बिट्टा कराटे को वो पकड़ते हैं तो बिट्टा कराटे को बोलते हैं, वहाँ के पब्लिक प्रोसिक्यूटर एनआईए कोर्ट में बोलते हैं कि बिट्टा कराटे रिस्पॉन्सिबल था जाति विध्वंस नरसंहार का। ये कैबिनेट सेक्रेटरी ने एक्सेप्ट किया, पब्लिक प्रोसिक्यूटर सरकारी लोगों ने एक्सेप्ट किया कि जाति विध्वंस था, लेकिन हमारा राजतंत्र इसको आज भी डिनाई करता है, डिनायल करता है। उसका मुख्य कारण यह है कि भारत में ऐसा कोई कानून नहीं है जो जेनोसाइड को प्रोसिक्यूट कर सके, जबकि Bharat genocide convention, United Nation genocide convention 1949 का, 1949 में जो प्रेजेंट किया था, इंट्रोडक्टर स्पॉन्सर रहा और 1959 में उन्हें रेटिफाई किया हमारे पार्लियामेंट में। मतलब पैसा भी भारत ने दिया, स्पॉन्सर किया 1949 में, हाँ ये जेनोसाइड का कानून आना चाहिए। लेकिन भारत में जो सबसे बड़ा जेनोसाइड लगातार चलता आ रहा है उसके लिए कोई कानून भारत में नहीं बनाया, उसको डिनाई किया गया। वर्तमान राजनीति देखिए, हम सब ये मानते हैं कि अभी हमारी जो केंद्र में सरकार है वो हिंदूनिष्ठ सरकार है। हमें मानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हिंदुओं की पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी, राम मंदिर की लहर हुई, भगवान श्री राम से जिस पार्टी की शुरुआत हुई, जिस उन्होंने आज की आज विडंबना देखिए आप, 1990 हमारे निष्कासन के बाद भारत के हर प्रधानमंत्री ने कश्मीरी पंडितों से मिले हैं, उनकी यात्राएं, उनकी, उनके दुख को देखा है, कुछ किया नहीं हो बल्कि सुना ज़रूर है। पिछले 10 साल में यह पहली बार है कि कश्मीरी पंडितों को हमारे प्रधानमंत्री आज तक नहीं मिलेंगे। हमने बहुत सारी एप्लीकेशन दी, नहीं मिले हमसे। तो क्या प्रश्न हमारे प्रधानमंत्री से नहीं होना चाहिए कि आप कश्मीरी हिंदुओं से क्यों नहीं मिले? आप Kashmir जाते हैं तो एक बार भी कश्मीरी पंडितों का नाम नहीं लेते, संवाद ही नहीं है, पूछ ही नहीं है। 350 दिन जम्मू में हमारे पीएम पैकेज एम्प्लॉयज़, जो प्रधानमंत्री की द्वारा, मनमोहन सिंह के द्वारा की एक पैकेज दी गई, जिनको उनको बांध के रख दिया Kashmir में। राहुल भट्ट की जब, जब उनको राहुल भट्ट को जब मारा गया, उसके बाद उन्होंने जम्मू में प्रोटेस्ट किया 350 दिन। उस 350 दिन में सिवाय रिलीफ कमिश्नर के उनसे कोई नहीं मिला। रिलीफ कमिश्नर के ऑफिस के बाहर कर रहे थे, अंदर जाके मिल लेते थे, एक ज्ञापन देते थे और वापस आए, कोई नहीं मिला। 350 दिन का सड़क पे रहे वो, उनकी सैलरियाँ, उनकी नौकरियाँ सब बंद कर दी। उनकी मांग क्या थी? उनकी मांग ये नहीं थी कि आप हमें अलग बसाइए, उनकी मांग ये थी कि जब तक Kashmir में ये टारगेटेड किलिंग रुक ना जाए, आप हम सबको उठा के जम्मू ले जाइए, हमें जम्मू में टेम्प्रेरी ट्रांसफ़र हमारे को दे दीजिए, हम काम करने को तैयार हैं। 350 दिन का लगातार उनका आंदोलन चला, कुछ नहीं हुआ, क्योंकि उनके साथ संवाद ही नहीं हुआ और ये हमारे साथ भी संवाद नहीं हो रहा है। और तुष्टिकरण किनका हो रहा है? इंटरनेशनल योगा डे भी मनाया गया 20 जून को, डल लेक में मनाया गया। मैंने जो बोला डल लेक, जिसकी हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस ये है कि वहाँ बट मज़ार है, वहाँ पे कश्मीरी पंडितों को, उसी डल लेक पे वहाँ पे इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाता है, उसी डल लेक के किनारे उसमें घुमाया जाता है जी ट्वेंटी मीटिंग्स में। तो ये सब जो एपरेटस है, ये डिनाइल का एपरेटस है। जुटला दीजिए, कुछ हुआ ही नहीं है आपके साथ, क्योंकि आप अगर इसको मान लेंगे कि कश्मीरी पंडितों के साथ, कश्मीरी हिंदुओं के साथ Kashmir में क्या हुआ, तो आपको यह भी मानना होगा कि बंगाल के हिंदुओं के साथ क्या हो रहा है, केरल के हिंदुओं के साथ क्या हो रहा है, असम के हिंदुओं के साथ क्या हो रहा है, Delhi में हिंदुओं के साथ क्या हुआ। आपको जिहाद को मानना पड़ेगा, लेकिन आप जिहाद को नहीं मानेंगे क्योंकि आपके एक इंटरनेशनल कम्युनिटी को आपको आपको बताना पड़ता है। आपने जो आपने जो Nobel prize, Nobel peace prize लेने की जो आपने चेतना जगी है, आपको वो नोबेल पीस प्राइज़ नहीं मिलेगा अगर आप सच के बारे में बात करेंगे। लेकिन हम सच के बारे में बात करेंगे। अभी मैंने बोला बंगाल के बारे में मैं सुन रहा था, हम एक भारत अभियान जब हमने किया 2016 में, इसी मंच से उसकी शुरुआत हुई। हमने पूरे देश में आंदोलन किया, हर जगह हम गए, 20 से ज़्यादा शहरों में हम गए, 100 से ज़्यादा हमने सभाएं की।
एक बार हम बैंगलोर गए, प्रमोद मुतालिक जी ने वहाँ पे सभा का आयोजन किया, पहली सभा थी एक भारत अभियान की। और ऐसी बातों बातों में उन्होंने बोला कि खाली कर्नाटक कर्नाटक में 500 से भी ज़्यादा Kashmir जैसी सिचुएशंस हैं, जगह हैं सिर्फ कर्नाटक में। हमने आपस में विचार विमर्श किया और हमने काउंट किया, 2016-17 की बात कर रहा हूँ मैं, कि Kashmir जैसी स्थितियाँ 5000 से भी ज़्यादा ऐसे भारत में ऐसी जगहें हैं जहाँ Kashmir जैसी स्थिति, जहाँ इस्लाम आपको आगे हावी है आप पे, जहाँ पे जिहादी आप पे हावी है। क्योंकि अगर आप Kashmir का जेनोसाइड मान लेंगे तो आपको वो 5000 जगहों के बारे में भी बात करनी होगी, आपको उन उन लोगों के बारे में बात करनी होगी जो बंगाल में आज मर रहे हैं, जो कैराना में जिनका पलायन हुआ, 2017 में पलायन हुआ उनका। कैराना Delhi, यूपी, Delhi से थोड़ा सटा हुआ शहर है, यूपी के पास। खैर, प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स मैंने बता दी, प्रॉब्लम्स कहाँ कहाँ हैं, हमें करना क्या चाहिए। हमारे संगठन और हम सब लोगों ने मिलके इसी मंच से एक भारत अभियान की शुरुआत की थी। एक भारत अभियान में हमने ये तय किया था कि हम पूरे देश में जाके एक देशव्यापी आंदोलन, एक चेतना जगाएंगे कि जो Kashmir में हो रहा है वो देश में दोबारा होगा, वो हर जगह होगा। तो आप पहले Kashmir को, हम कश्मीरी हिंदुओं को Kashmir में वापस बसाएंगे और उसके बाद हम देश में भी इस इशू के बारे में बात करेंगे। जैसे मैंने बोला, 20 बड़ी रैलियां हुई, 100 से ज़्यादा छोटी रैलियां हुई, 20 शहरों में जाके की, 250 से ज़्यादा ग्राम पंचायत ने हमारे को सपोर्ट किया और कश्मीरी हिंदुओं को अपना समर्थन देने का संकल्प किया। अगर आप देख पाएंगे कुछ रैलियों की हमने झलकियाँ आपको यहाँ पे दिखाई। कलिंगपोंग में, तमिलनाडु में, गोवा में, कर्नाटक में ये सब रैलियाँ हुई। देखिए, सफलताएं तो बहुत सारी हुई, एक सफलता मैं ज़रूर बताऊंगा। हमने इस यात्रा की जो कल्मिनेशन की थी, हमने जम्मू में की थी। पूजनीय काका जी भी थे, रमेश जी भी थे, अभय जी भी हमारे साथ आए थे और हम सब आए थे, अर्जुन जी भी आए थे हमारे साथ। तो जगती में जहाँ पे 25,000 से भी ज़्यादा kashmiri pandit रहते हैं, वहाँ पे इनको पता लगा कि उनको पिछले 4 महीने से जो राशन सरकार देती है वो बंद है। जगती से रमेश शिंदे जी, मुझे याद है, रमेश शिंदे जी ने उद्घोष किया और बोला कि अगर ये राशन कल सुबह तक नहीं मिला कश्मीरी हिंदुओं को, हम देश में कटोरा लेके भिक्षा मांगेंगे और कश्मीरी हिंदुओं को खाना खिलाएंगे। अगले दिन सुबह 12 बजे सबको राशन मिला था। ये उसका प्रभाव था उस रैली का, क्योंकि 300 से भी ज़्यादा लोग Kashmir में हमारे साथ आए थे, 300 से भी ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशंस। अगर संतों की अनुमति हो तो मैं इस एक प्रार्थना करना चाहूँगा इस कि अब बारी आई है एक भारत अभियान के दूसरे फेज़ को चालू रखने की। और मैं आप सबसे प्रार्थना करूंगा कि हमारे साथ जैसे आप पहले जुड़े थे, आज आप दोबारा जुड़िए, क्योंकि आवश्यकता सिर्फ Kashmir में कश्मीरी पंडितों के पुनर्वासन की नहीं है। हमारा यह मानना है कि Kashmir भारत, हमारा मानना नहीं, Kashmir भारत की संस्कृति का उद्गम स्रोत है। It is a fountain head of Indian cultural civilization. और जब तक वहाँ आप सनातन की वापसी नहीं करेंगे तब तक आप Hindu राष्ट्र नहीं बना पाएंगे, क्योंकि Kashmir को वो बैज ऑफ ऑनर, आपका जो शत्रु है, आपका एनिमी, उसको बैज ऑफ ऑनर की तरह लेके चलता है कि हमने इसको पूरा कन्वर्ट करके आपसे छीन लिया है, हमें उसी Kashmir को, अपने Kashmir को उनसे वापस लेना है। इसका मुझे लगता है कि हमें यहाँ पे संकल्प करना चाहिए। इसकी योजना कैसी रहेगी उसके बारे में हम समय मिला तो और चर्चा करेंगे। और जो ये आखिरी स्लाइड आप सब देख पा रहे हैं, पनुन Kashmir, जैसे वामन अवतार हुए थे, वामन अवतार ने तीन पग में पूरी सृष्टि महाराजा बलि से ले ली थी। पनुन Kashmir वामन अवतार का वो पहला पग है जिससे हम Hindu राष्ट्र की स्थापना कर पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।